केमसी कैंसर संस्थान, केमसी हेल्थ सिटी, बागपत रोड, मेरट, उत्री भारत का आधुनिक्तम, एवं अत्यंत सुरक्षित, रोबोटिक, रेडियो थेरेपी, वाइटल बीम, जो साइबर नाइफ की तुलना में एकदम सही वे सुरक्षित है, रैपिट आर्क से सुसर्ज के लिए आधुनिक्तम पैट सिटी उचित शुल्क पर उपलब्ध है, नमस्कार मैं हूँ प्रकर प्रकाश मिश्रा और आप देख रहे हैं फर्स्ट बाइट, आज हम उस धर्ती पे खड़े हैं, जिसने देश की आजादी लड़ी, यानि की मेरट 1857 का गदर भी यहीं से श कारटी है, जिसका निर्मान ही चौधरी चरण सिंग जी ने करा था, मेरे साथ लोगदल के राश्ट्री महासचीव अपने कारे अधिकारियों के साथ मौझूद हैं, उनकी कारेकारणी भी यहां है, और इस पूरे इलाके का बुजुर्ग, युवा और यहां का बहुत सारा किसान एक जुठ होकर अपनी बात दिल्ली तक पहुचाने की कोशिश कर रहा है, तो हम कोशिश कर रहे हैं किस दिन जब यह बाते उठकर कभी गई थी, दिल्ली तक तो अंग्रेजों की सरकार ही ली थी, और अब बात हो रही है कि भारत सरकार सुने, धर्टी पुत्र को भा किया, वो और लोग नहीं कर सके, लेकिन अब आप, आपके लोग क्या चाहते हैं सरकार से, देखे जैसे कि आपने का धर्टी के लाल, इस धर्टी पर दो ही लाल है, एक है जवान और एक है किसान, किसान इस समय अपने आपको ऐसा है महसूस कर रहा है, हम सब लोगों ने ये फैसला किया है, सारे किसानों ने फैसला किया है कि हम सब लोग अपने किसान महसिया, स्वर्गय चोदी चंसिंग जी को भारत रतन दिलाएंगे, और उसकी पूर चोर सोर से बांग उठाएंगे, खास तोर पर नूरपुर से जिसलाल ने जन्म लिया, वो नूरपुर भी परदेश में चुनाओ आते हैं, कोई राजनितिक पार्टी आती हैं, जब भी पच्ची मत्तर परदेश में कोई नेता आता है, तो उनके स्वर्गे चोदी चंसिंग जी को माले अरपन करते हैं, उनके चंडों में बदना करते हैं, जैसी उनका मकसद पुरा हो जाता है, वो उसको दिलाएं और उनको भारतरतन दिलाएं, आपने जो शुरुवात की है, प्रदान मंत्री कहीं दिनों से बार बार पूरे देश को ये बता रहे हैं, कि यहां पे किसान एक जाती है, दूसरा गरीब एक जाती है, फिर वो कहते हैं महिलाएं एक जाती है, और किसान तो कह नहीं और भंगा जवान और किसान हैं आप है। इत्यास गवाइब है आप उठाखे देभा हमारे 55cción Unter bees में किसी भी सबस्वे सब से जादे जवान किसानों के पותर रहें किसानों की पूत्रिया उनकी पूत्रिया हैं जितने मेडल है विसक्षानों की पुत्रिया लेकाते जवान और किसान अलग नहीं है जिसलिए ये नारा दिया गया था कि जए जवान जए किसान जवान भी किसान की देर है इसलिए किसानों के संबान में आप स्वर्गे चोदी चंसिंजी को भारतातन दिलाएं और उनका मान संबान बढ़ाएं खास तोर पे एक बार-बार बात आ रही है कि अब आधुनिक खेती की बात प्रधान मंतरी करते हैं और हमारे हाँ आज भी बैल से भी खेती होती है ट्रेक्टर से भी खेती होती है लेकिन बहुत ज़्यादा परिशानी इस बात की है कि ब्याज से मर जा रहा है किसान और उसे लोन लेके जब खेती करने पड़ती समान खरीदना पड़ता है तो उसे सुलब तरीके से करजा नहीं मिलता देखिए आप आधुनिक्ता की बात करते हैं सबसे पहले धरातल की बात कीजिए अगर आपका धरातल मजबूत होगा तो आधुनिक्ता अपने आप आ जाएगी स्व मुसाल नहीं होगा वो देश कभी भी विक्सित नहीं हो सकता आप अधुनिक्ता की बात करते हैं आप गाउं में जाकर देखिए 90% लोगों के यहां 10 विगा से कम जमीन हैं और 10 विगा की जमीन के पैदावार किसी से छुपी नहीं है मात दो या भाई लाक रुपे होती है जबकि अगर 50% गाउं में जाएं तो वहां पर पांच बिगे से भी कम की जमीन लोगों पर आती है उसकी तरफ कोई धर नहीं दे रहा आप आजुनिता की बात करते हैं जब हमारे पुर्खों की जमीन गिर्वी नहीं रखी जाएगी जब किसी उपकरणों को खरीदने के ल आप एक बर करके देखिए मैं विस्वाद दिलाता हूं सारे किसान भाईयों की तरफ से यह देश खुसाल भी होगा यह देश विक्सित भी होगा अगर आपने किसान को विक्सित और खुसाल कर दिया 121 जैनती है इस 13 दिसंबर को उस 13 दिसंबर पे आप लोग कैसे सरकार को जगाना चाहते हैं अपनी आवाज वहां तक पहुचाना चाहते हैं कैसके लिए दिल्ली चलो भी आपने कहा है 13 मुट्र परदेश के हर गाउं में स्वर्गेचोदीचंसिंगी को किसान दिवस के रूप में". उनका जनम sympathetic भूत हर्स और उलास के साथ मना जाएगा गाउं में हर गाउं में दूद इखटा किया जाएगा उसी गाउं में जो हमारे परिवार की माते माता भेना चाची ताई दादी हैं उस सब मावा निकाल लेंगी वहीं पर लड्डू बनाएंगी वहीं पर पेड़े बनाएंगे वहीं कलाकंद बनाएंगी इखटा कलाकंद जो गाउं का सबसे वरिष्ट नागरिक होगा हमारे दादा पर दादा उनसे वो केक कटवाया जाएगा और वो हमरे तुरूपी पर साथ को पुरे गाउं में जनम दिन के उस्सेव पर सब को खिलाया जाएगा देखे ये जब अंगडाई आती है ये जो शाता है तो आज भी दिलों में बसते हैं चौधरी चरण सिंग इसी लिए बुजूर्ग उने जिन्दाबाद ही कहते हैं लेकिन कहा ये जाता है जिनोंने एक खेत और मेर की लडाई लड़ी है मिट्टी की लड़ाई है जब तक उन क्या याद आता है आज आप लोग चाहरे हैं भारत रत मिलें वाकर भी लड़के भी लेगे देखिये साम यह किसान का जो बार बारा का बात कही जारी कि हर किसान के अंदर एक जवान बसता है कह रहे हैं कि साब हम हर हाल में उनके लिए भारत रभ्म की मांग करेंगे और प्रभारी है पश्मी इलाकों के उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि चौधरी साब ने क्या गाउं में देखा है और क्या पाया है आप देखिए चौधी साब कहा करते थे कि हिंदुस्तान की समरतली का रास्ता घाओं खेत और खलियानों से होके उजड़ता है जब तक हमारा किसान समरत नहीं होगा जब तक हमारा मजदूर समरत नहीं होगा तब तक हिंदुस्तान का आर्थिविकास होना संभब नहीं है ऐसे ह तो हम लोग कहते आए हैं कि 30 विवस्ता होने जा रहा है चोती अर्थ विष्ता होने जा रहा है आज किसान खेती बंद कर दे तो सारी दोस्ता दोस्त हो जाई और हमारे बच्चे आज की अगले पीडि के उस बीच में परिवार का भरन पोजन किसान कैसे करे आखिरकार वो पैसा उठाता है साहूकार से और जो पैसा वो आता है उस बाद में जो डिर साल बाद आता है वो ब्याज में चला आता है तो किसान आखिरकार आत्मध्ता पर मजबूर होता है देगे बात आ रही है कि अगर किसान आर्थिकी रूप से मजबूत होता है तो अर्थ का पूरा यानि कि आर्थिक रूप से जिसको आज हम एकनॉमी कह रहे हैं कि हम थड़ वड़ एकनॉमी हो जाएंगे वो पूरा सरकिल घूमेगा अब किसान खेती करना क्यों नहीं चाहता ह है आज उसका दर्द क्या है क्योंकि कहीं बार देखा गया है कि किसान अपना दूध सड़कों पे डाल देता है अपनी फसल सड़कों पे डाल देता है कहीं बार तो एक में आग लगा देता है इक का मुद्दा क्या है बताईए चोधरी साब इक का मुद्दा सबसे बड़ी पैमेंट नहीं आया एक साल अगर हम वियाज पह लेंगे तो आगर हमें किति प् één长ot का पैमेंट ने अनले चीज़ा आग माहसची मसूदिन मेरी ता उसके साथ में इसे लिए यह कारण से देश के लोग उनके साथ कंदे से कंदा मिलाकर नोजवान बच्चे महिलाएं चल रही हैं जहां पर भी वह जाते हैं आपने देखा होगा इतिहासी ग्रूप में उनके अकेले चलने के बाद जहां वह पहुंचते हैं वहाँ पर एतिहासी काफला जुड़ जाता है यह हम आसा करते हैं कि बिजिंदर सिंग्ग वाके इस लड़ाई को लड़के और किशानों को नया दिला पाएंगे इसी के साथ मैं अपनी वानी को विराम दे तो साथ यह बात निकल के आ रही है कि दर्द कहीं सारे हैं उमीदे आप से बहुत जादा है इन उमीदों पर आप लोग खा देश दिया है उसके फलसरूप हर गाओं में दूदी खटा किया जाएगा वहीं मावा निकाला जाएगा वहीं पर लड़ू पेड़े कलाकन जो हमारे किसानों की परमुक स्वीट है परमुक मिठाईया है उसको बनाए जाएगा और अगले दिन सुबह वो जनम दिन के उस स पर सब को वित्रित की जाएगी उसके बाद उस मिठाई को उस गाओं की माठी को लेके हम सब लोग भिन-भिन अलग-अलग गाओं से हर गाओं की माठी होगी हर गाओं की मिठाई होगी और उसको लेके संकल्प लेंगे कि स्वर्गे चोदी चरण सिंग जी को बारत रतन द कुछिस करेंगे क्या लगता है चौधरी चरण सिंग जी के लिए जो मांग उठाई जा रही है उस पर आप क्या मांग जा रहे हैं और इस लड़ाई को हम सब को साथ लेखे माने नेता जी को हमें आगे बढ़ाना है समस्विवां उनके साथ हैं और जो हम सब की छेतर की लड़ाई है देश वासियों की लड़ाई है उस लड़ाई को हम लोगों को आगे करने आपको लगता है कैसे हमें आने वाले पीड़ी को बताना है कि किसान के जो पितामा है वो चौधरी चरण सिंग है उनकी आवाज कैसे पहुंचेगी हर घर तक उसको लेकर आप क्या से और जो एक मांग उठ रही है मैं आपको एक बाब बताओं यह जो लोगदल की पार्टी का गठन किया था यह स्वर्गे चौधरी चरण सिंग्जी ने किया था और वह इसले किया था पूरे भारत में एक किसान ब्रादरी है उसको सम्रत बनाने के लिए किया था उनकी जो समस्य है उनको पटल पहला करके उनकी लड़ाई करने के लिए किया गया था और आप देख रहे होंगे अब उसी बीड़े को जो हमारे बड़े भाई हमारे नेता चोधरी विजिंदर सिंग जी ने उठाया है पस्चिम में कोई किसान का बेटा है अगर कोई बड़ा नेता है तो वह भी किसान का बेटा है सारे दल भी वहीं से निकले हैं मेरा कहना है कि जितने भी बड़े बुजुर्ग हैं उन सब के बच्चे हैं हम जैसे बच्चे हैं युवा हैं वह सब भार निकल के आएंगे भारत रतन की मां के साथ साथ जो भी हमारे पार्टी निर्देश होगा पार्टी शीष निताओं का निर्देश होगा उस पर जान लड़ा देंगे लेकिन लेकर क्या है तो एक बात बहुत खास तोर पर निकल के आ बुक्वा है आपको क्या लगता है कि आज कॉलेजों में क्या शिक्षा में चौदरी चरंग सिंग्री के बारे में कम बताया जारा है ? चाहते हैं कि सिक्षाओं में बताया जाए जाए जोड़ी सवाल लेना चाहिए कि पूरा कुनबा आप जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं तो इस पूरे कुनबे को क्या आज आप जहां संकल्ब दिला रहे हैं बस वो संकल्ब बता दिए हम कुनबे को जोड़ने की कोशिश नहीं कर रहे हैं कुनबा आलड़ी जुड़ा हुआ है सारे साथ में हैं और सारे कुनबे ने एक असम खाई है कि चोड़ी साब को भारत रतन दिलाएंगे और उसके लिए जो भी कुछ करना पड़ेगा वो सब लोग करेंगे आप देख रहे थे कि हमने ये बताने की कोशिश करी और ये बात सब तक पहुचाने की कोशिश की है कि चोड़ी चरण सिंग आज भी पूरी तरीके से दिलों में जिन्दा है और एक दर जरूर है किसान के अंदर किसाब उन्हें भारत रतन मिलना चाहिए अब देखते हैं कि क्या ये आवाज दिल्ली तक कहुचेगी जिसका बीड़ा लोग दल ने उठाया है मैं प्रकर प्रकाश मिश्रा फस्ट बाइट के लिए मेरड से